प्यारे दोस्तों नमस्कार, और मैं राजेंद्र राणा आपका पुनः स्वागत करता हूं अपने YouTube channel पर। आज इस चेहरे को देखकर आप समझ ही गए होंगे कि हम किस टॉपिक पर बात करने वाले हैं। हम आज ही उत्तराखंड के नए मुख्यमंत्री बने पुष्कर धामी जी का पर बात करने वाले हैं और जानेंगे उनके बारे में, उनके जीवन परिचय के बारे में और आखिर क्यों उत्तराखंड कमान ने उन्हें मुख्यमंत्री बनाया है, ऐसा कौन सा कारण था कि तीरथ सिंह रावत जी को इस्तीफा देना पड़ा और उनके स्थान पर पुष्कर धामी जी को मुख्यमंत्री बनाना पड़ा। तो इसके अतिरिक्त इससे संबंधित जो एग्जाम से संबंधित क्वेश्चंस होंगे उन पे भी बात करेंगे। तो आपसे अनुरोध है कि वीडियो पर अंत तक अवश्य बने ताकि जो वीडियो का उद्देश्य है वो आप तक पहुंच सके। सबसे पहले जीवन परिचय की बात कर लेते हैं। तो आप जो धामी जी हैं, उधम सिंह नगर की खटीमा विधानसभा सीट से ये वर्तमान में विधायक थे और पहली दूसरी बार ये क्या है, विधायक बने हुए थे। छियालीस साल के धामी बीजेपी के युवा नेता हैं और उत्तराखंड में अभी तक बने जितने भी मुख्यमंत्री हैं, ग्यारहवें मुख्यमंत्री के रूप में इन्होंने शपथ ली है, तो जितने भी अभी तक के मुख्यमंत्री बने हैं उन सब में सबसे युवा हैं। इनके जन्म की बात करें तो इनका जन्म 16 सितंबर 1975 को राज्य के सीमांत जिले पिथौरागढ़ की तहसील डीडीहाट के डुंडी गांव में हुआ है। उनका ताल्लुक क्या सैन्य परिवार से है और उनके पिता सूबेदार रिटायर हैं। इसके अतिरिक्त इनकी तीन बहनें हैं और तीन बहनों के अकेले ये भाई हैं। उनके पिता पूर्व सैनिक थे। धामी की शुरुआती शिक्षा गांव में हुई और हायर एजुकेशनल हायर एजुकेशन जो है लखनऊ यूनिवर्सिटी यूनिवर्सिटी से की है, जहां लखनऊ यूनिवर्सिटी में ये अध्यक्ष पद पर भी रहे थे। पुष्कर धामी मैनेजमेंट में पोस्ट ग्रेजुएट हैं और आपको जान के ताजुब होगा कि मानव संसाधन में ही इन्होंने मैनेजमेंट किया है, यानी कि मनुष्यों को संसाधन के रूप में कैसे उपयोग किया जा सकता है उसमें ही इन्होंने क्या है पोस्ट ग्रेजुएट किया है। धामी को पूर्व मुख्यमंत्री और वर्तमान में महाराष्ट्र के जो राज्यपाल हैं भगत सिंह कोश्यारी जी, उनका बहुत करीबी माना जाता है और ये माना जाता है कि उन्हीं की लीग पर चलने वाले कद्दावर नेता धामी जी हैं।
धामी के लिए उत्तराखंड के मुखिया की कुर्सी कोई आसान नहीं थी, क्योंकि उन्हें वरिष्ठ विधायकों के साथ ही ब्यूरोक्रेसी से भी सामंजस्य बनाना था। किंतु फिर भी जैसा आपने देखा, कल की उठा पटक और आज की उठा पटक के बाद धामी जी को उत्तराखंड का नया मुख्यमंत्री बना दिया गया है। तो ये तो था इनका जीवन परिचय। इससे संबंधित भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं कि जन्म कहाँ हुआ, किस तहसील में हुआ, तो उसको आप ध्यान रखिएगा। इसके अतिरिक्त धामी जी का जो राजनीतिक कैरियर देखें तो एबीवीपी से इन्होंने शुरुआत की थी। एबीवीपी आप जानते हैं, अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद, और अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद में भी कई पदों पर ये रहे थे। साल 1990 से लेकर 1999 तक जिले से लेकर राज्य और राष्ट्रीय स्तर के अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद में विभिन्न पदों पर ये रहे और इसके साथ ही साथ प्रदेश मंत्री के तौर पर लखनऊ में हुए एबीवीपी के राष्ट्रीय सम्मेलन में संयोजक की भूमिका भी इन्होंने निभाई थी। उत्तराखंड राज्य गठन के बाद सीएम भगत सिंह कोश्यारी के सलाहकार के रूप में भी ये रहे। पुष्कर धामी 2002 से और 2008 लगभग सात वर्षों तक दो बार भारतीय जनता युवा मोर्चा के प्रदेश अध्यक्ष भी रह चुके हैं। उत्तराखंड बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष रह चुके हैं और इसके अलावा वर्ष 2012 में पहली बार खटीमा विधानसभा क्षेत्र से विधायक चुने गए थे और उसके बाद पुनः 2017 में फिर से ये विधायक चुने गए, जबकि इन्होंने 2017 में मात्र 3000 वोटों से भी कम के अंतर से ये विधायक चुने गए थे। तो अब जो धामी जी हैं, प्रश्न यहाँ से एक ये भी बनता है कि उत्तराखंड के सबसे युवा मुख्यमंत्री कौन है, तो आपको ध्यान रखना है कि पुष्कर सिंह धामी जी उत्तराखंड के अब सबसे युवा मुख्यमंत्री हैं। और जैसा कि आप जानते हैं कि जो एबीवीपी सॉरी बीजेपी की राजनीतिक को अगर आप देखें उत्तराखंड की राजनीति को, तो जब भी चुनावी वर्ष रहा है बीजेपी ने, चाहे शुरू में आप नित्यानंद स्वामी के पश्चात भगत सिंह कोश्यारी को देखें वर्ष 2002 में, उसके पश्चात 2012 में रमेश पोखरियाल निशंक जी को हटाकर मुख्यमंत्री भुवन चंद्र खंडूड़ी जी को बनाया जाना, और अभी के समय पर देखें तो तीरथ सिंह रावत और उनसे पहले त्रिवेंद्र सिंह रावत, इनको हटाकर कहीं ना कहीं चुनावी सामंजस्य बनाने की कोशिश बीजेपी ने की है। और एक और बात आपको बताता चलूं कि जब भी यह मुख्यमंत्री बदलने का जितनी बार भी बीजेपी ने ये प्रयास किया है तो जैसा कि उत्तराखंड में एक राजनीतिक है कि पाँच साल एक सरकार और पाँच साल दूसरी सरकार रही है तो इस बार देखते हैं क्या वर्तमान में बीजेपी इस जो ये परंपरा चली आ रही है उसको युवा मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी के माध्यम से इस चलती हुई परंपरा को तोड़ पाते हैं। यह तो वर्ष 2022 में देखने को मिलेगा, पर कहीं ना कहीं दिलचस्प मुकाबला अवश्य बीजेपी ने बना दिया है इसे। वो कैसे? क्योंकि जो पुष्कर सिंह धामी जी हैं उनकी अगर राजनीतिक पहुंच देखें तो युवाओं के मध्य उनकी राजनीतिक पकड़ बहुत अच्छी है। तो जहां कांग्रेस अपने दस विधायकों के मध्य पिछले एक हफ्ते से अधिक समय से प्रदेश में विपक्ष के नेता का पद स्पष्ट नहीं कर पाई है, वहीं बीजेपी ने सिर्फ एक दिन के भीतर अपने मुख्यमंत्री को बदल देना, यह कहीं ना कहीं क्या है, एक बहुत बड़ा कदम है और इससे जनता पर उसका सकारात्मक प्रभाव पहुंच सकता है। उसके जो भीतर भीतरी राजनीति है वह कितनी सुदृढ़ है, यह संदेश क्या है इसके माध्यम से बीजेपी ने दिया है। तो मुझे आशा और उम्मीद है आज का यह ज्ञानवर्धक वीडियो कहीं ना कहीं आपको लाभकारी रहा होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक अवश्य करें और आपको लगता है कि अन्य छात्रों को भी इसकी जानकारी होनी चाहिए तो वीडियो को शेयर अवश्य करें। आप लोगों ने मुझे सुना, आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।